सब्सक्राइब बटन क्लिकिंग दे बेल बाटन एंजोई दे लेरेस अप्लोड स्रॉम आर चैनल अज की क्लास में जो हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं दे चैप्टर इस स्टैटिस्टिक्स और स्टैटिस्टिक्स आप क्लास 9 में आपको पहली बार बढ़ाई गई थी then क्लास 10 में आपने पढ़े अब आप क्लास 11 में भी स्टैटिस्टिक्स को पढ़ेंगे लेकिन कुछ नए टॉपिक्स जो हैं अब क्लास 11 में हम पढ़ने वाले हैं तो first of all मैं आपको बता दूँ और टॉपिक्स क्या क्या हैं first is an introduction to statistics मैं आपको फिर से introduce कराऊंगा कि statistics क्या होती है then उसके बाद measure of dispersion यह बिलकुल नया topic है statistics में measure of dispersion क्या होता है किस सरह से calculate किया जाता है और कितने types के measure of dispersion होते हैं यह हम पढ़ेंगे वो types क्या है वो types है range, quartile deviation, mean deviation and standard deviation इस chapter में यह आप पढ़ेंगे बट यहां पर जो है इस quartile deviation को आप नहीं पढ़ेंगे आप सिर्फ three major of dispersion पढ़ेंगे range, mean deviation, standard deviation quartile deviation को मैं आगे वाली classes में पढ़ेंगे and then उसके बाद मैं आपको बताऊंगा variability का concept क्या होता है और comparison कैसे करते है variability को of two data series यानि जब दो data series दीवी हूं आपको दो अलग-अलग data दीवे हूं आप इसमें comparison कैसे करेंगे on the basis of their variance और वो किससे हम करते हैं वो होता है coefficient of variation coefficient of variation का यूज़ करके आप ऐसा comparison करेंगे तो detail में हम इस चीज़ को पढ़ेंगे chapter के अंदर तो start करते हैं chapter statistics अप्स च्स